नमस्कार, Sujas Bulletin में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अश्विनी सिरोही। एक नजर हेडलाइंस पर। राजस्थान उच्च न्यायालय सहित प्रदेश के अधीनस्थ न्यायालयों में आयोजित हुई राष्ट्रीय लोक अदालत। ना कोई जीता ना कोई हारा के सिद्धांत पर हुआ प्रकरणों का निस्तारण। प्रदेश के सरकारी सीनियर सेकेंडरी स्कूलों में आज नो बैग डे के तहत मनाया गया लैब डे। प्रयोगशालाओं के जरिए विद्यार्थियों के सीखने के अवसरों में बढ़ोतरी लाना मकसद। विकसित भारत संकल्प यात्रा की तैयारियां जोरों पर। कार्यक्रम के जरिए जन जन तक पहुंचाया जाएगा महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ। साल 2023 की चौथी और आखिरी राष्ट्रीय लोक अदालत आज आयोजित की गई। राजस्थान उच्च न्यायालय के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश और राजस्थान राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण के कार्यकारी अध्यक्ष न्यायाधिपति श्री मनिंद्र मोहन श्रीवास्तव ने आज राजस्थान उच्च न्यायालय नई बिल्डिंग परिसर में दीप प्रज्वलित कर इसका शुभारंभ किया। इस अवसर पर मुख्य न्यायाधीश ने कहा कि ना कोई जीता ना कोई हारा के सिद्धांत पर आयोजित राष्ट्रीय लोक अदालत का लक्ष्य आमजन के बीच सौहार्द बनाकर ज्यादा से ज्यादा प्रकरणों का निस्तारण करना और प्राचीन काल से चली आ रही सर्वे भवन्तु सुखिनः अर्थात सभी सुखी रहें की धारणा को साकार करना है। इस बार भी कुल नौ लाख अठासी हजार दो सौ नौ लंबित व प्री लिटिगेशन प्रकरण सुनवाई के लिए रेफर किए गए हैं। आपको बता दें कि राष्ट्रीय लोक अदालत का आयोजन राजस्थान उच्च न्यायालय और प्रदेश के सभी अधीनस्थ न्यायालयों के साथ साथ राजस्व न्यायालयों, उपभोक्ता मंचों और अन्य प्रशासनिक अधिकरणों में किया गया है।
ऐसे लोग जो लोक अदालत के माध्यम से प्रकरणों का निस्तारण करने में विश्वास रखते हैं, आमजन, अधिवक्ता, सरकारी अधिकारी, कर्मचारी और मीडिया, मेरा सभी से अनुरोध है कि लोक अदालत की जो भावना है और इसका जो महत्व है, इसका अधिक से अधिक प्रचार प्रसार करवाया जाए, क्योंकि हमने देखा है कि बहुत सारे ऐसे प्रकरण जो दो परिवारों के बीच में बहुत सालों से चले जा रहे थे और जिसकी वजह से दसों प्रकरण निकले, एक प्रकरण का निस्तारण पंद्रह से बीस प्रकरणों का निस्तारण तो करते ही है, उनके बीच में आपस में जो प्रेम और सौहार्द को भी स्थापित कर देता है, अन्यथा वो लोग तो लंबे समय तक निचली अदालत, अपीली अदालत में लड़ते रह जाते हैं।
प्रदेश के सरकारी सीनियर सेकेंडरी स्कूलों में शनिवार को नो बैग डे के तहत लैब डे मनाया गया। राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालयों में संचालित प्रयोगशालाओं के माध्यम से प्रभावी शिक्षण और विद्यार्थियों के सीखने के अवसरों में बढ़ोतरी के मकसद से विभाग द्वारा ये पहल की गई। इसके जरिए प्रयोगशालाओं के शैक्षिक वातावरण में निखार लाते हुए उनको भौतिक रूप से समृद्ध, साफ सुथरी और सुरक्षित बनाया जा रहा है। साथ ही इनके नियमित संचालन से विद्यार्थियों को लाभान्वित करने का माहौल तैयार किया जा रहा है।
चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग के एसीएस श्रीमती शुभ्रा सिंह ने शुक्रवार को स्वास्थ्य भवन में विकसित भारत संकल्प यात्रा की तैयारियों को लेकर आयोजित वीसी में हिस्सा लिया। उन्होंने कहा कि हर पात्र व्यक्ति को जन कल्याणकारी योजनाओं से जोड़कर उनके जीवन स्तर को बेहतर बनाने के लिए केंद्र सरकार ने विकसित भारत संकल्प यात्रा कार्यक्रम की शुरुआत की है। प्रदेश में हर पात्र व्यक्ति को इन योजनाओं का लाभ मिलना चाहिए। उन्होंने कार्यक्रम की सफलता के लिए राज्य स्तरीय हेल्प डेस्क बनाने के निर्देश भी दिए। उधर गंगापुर सिटी में कार्यक्रम का सफल क्रियान्वयन सुनिश्चित करने के लिए जिला कलेक्टर डॉक्टर अंजलि राजौरिया ने शुक्रवार को पंचायत समिति के सभागार में पूर्व तैयारियों से संबंधित बैठक ली। बैठक को संबोधित करते हुए जिला कलेक्टर ने बताया कि विकसित भारत संकल्प यात्रा संपूर्ण राष्ट्र में समावेशी विकास को बढ़ावा देते हुए विकसित भारत के सपने को साकार करने की दिशा में एक अभूतपूर्व कदम है। मुख्य सूचना आयुक्त श्री डीबी गुप्ता ने आज राज्यपाल श्री कलराज मिश्र से शिष्टाचार भेंट की। राज्य के मुख्य सूचना आयुक्त श्री डीबी गुप्ता और सूचना आयुक्त शीतल धनखड़ का तीन साल का कार्यकाल रविवार को समाप्त हो रहा है। उधर भीलवाड़ा जिले में 10 दिसंबर को उपराष्ट्रीय पल्स पोलियो टीकाकरण अभियान की शुरुआत की जाएगी। अभियान के तहत जिले के एक हजार पाँच सौ उनसठ बूथों पर शून्य से पाँच वर्ष तक की आयु के लक्षित तीन लाख तिरपन हजार सात सौ तैंतालीस बच्चों को पोलियो की खुराक पिलाई जाएगी। इसी कड़ी में अभियान के बेहतर क्रियान्वयन के लिए आज पोलियो के प्रति आमजन को जागरूक करने के लिए राजकीय महात्मा गांधी अस्पताल परिसर से जागरूकता रैली का आयोजन किया गया। Sujas Bulletin में फिलहाल इतना ही, फिर होगी आपसे मुलाकात, तब तक के लिए नमस्कार।